जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नई जानकारी में। दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने VlogerRinkuSTP YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम इस मुद्दे पर बात करेंगे, जैसा आप सभी ने थंबनेल में देख ही लिया होगा किस मुद्दे पर हम आज बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो पर एंड तक बने रहिए। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Lucknow सीतापुर mailani Pilibhit Delhi के रूट पर आखिरकार कब जुड़ेगा लखीमपुर Delhi से। दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, बीते पाँच साल पहले Lucknow सीतापुर mailani Pilibhit अमान्य परिवर्तन का काम शुरू हुआ था, लेकिन अभी तक वो अधूरा पड़ा हुआ है। आखिरकार कब जुड़ेगा ये इस पर बात करेंगे। और साथ ही में mailani से दिल्ली की ट्रेन जैसा संचालित की जानी है और mailani से चेन्नई की भी ट्रेन संचालित की जानी है, ऐसा प्रस्ताव पूर्वोत्तर रेलवे Lucknow डिवीज़न के आदित्य कुमार ने रेलवे बोर्ड को भेजा है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे, आखिरकार दिल्ली की ट्रेन mailani से कब संचालित की जाएगी Lucknow होते हुए सीतापुर mailani के रास्ते। तो दोस्तों, इस वीडियो पर बने रहिए। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि आने वाली हर वीडियो आप सभी तक पहुंच सके। तो दोस्तों, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, कुछ दिनों पहले प्रिंट मीडिया के पेपर में निकल के आया था कि mailani से दिल्ली के लिए और mailani से चेन्नई के बीच में दो ट्रेनों का संचालन शुरू किया जाएगा। इसलिए पूर्वोत्तर रेलवे Lucknow डिवीज़न के आदित्य कुमार डीआरएम साहब ने दो ट्रेनों का प्रस्ताव बनाकर रेलवे बोर्ड को भेजा है। तो देखते हैं कब तक इन ट्रेनों का प्रस्ताव रेलवे बोर्ड से प्रस्तावित होता है। अब दोस्तों, सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार mailani से किधर से होकर ये ट्रेन संचालित की जाएंगी। तो दोस्तों, mailani से Lucknow, Lucknow से शाहजहाँपुर और Pilibhit होते हुए अगर इस ट्रेन का संचालन शुरू किया गया तो काफ़ी सफ़र लंबा पड़ेगा। तो इस ट्रेन में यात्री ढेर सारे सफ़र नहीं करेंगे। जब तक mailani से Pilibhit नहीं जुड़ेगा तब तक इस ट्रेन का लाभ नहीं मिलने वाला। जब mailani से Pilibhit जुड़ जाएगा अमान परिवर्तन होने के बाद, तब ये ट्रेन Lucknow जंक्शन से सीतापुर, mailani, Pilibhit, बरेली के रास्ते दिल्ली तक संचालित की जाए तो इस ट्रेन का लाभ मिलेगा। दोस्तों, काफ़ी ढेर दिन हो गए हैं, लगभग चार से पाँच साल बीत रहे हैं अमान्य परिवर्तन का काम जो किया जाना है Lucknow से Pilibhit के बीच में। तो दोस्तों, अभी तक Lucknow से मैलानी तक अमान्य परिवर्तन का काम पूरी तरीके से कंप्लीट है और उस पर ट्रेनें भी संचालित हो रही हैं। रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम भी वर्क हो गया है, इलेक्ट्रिक train दौड़ाई जा रही हैं और अभी तक मैलानी से Pilibhit अमान्य परिवर्तन अभी अधूरा पड़ा हुआ है। सिर्फ मैलानी से शाहगढ़ तक इसका सीआरएस स्पीड ट्रायल करा लिया गया था और वहां पर अभी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम चल रहा है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं आखिरकार कब जुड़ेगा मैलानी से Pilibhit. तो जहां तक मेरा अनुमान है और मेरा मानना है कि सन 2024 धीरे-धीरे आ जाएगा, क्योंकि अभी माला रेलवे स्टेशन के आसपास में जो जंगल पड़ता है वहां पर मीटर गेज की पटरियां हटाई जा रही हैं, डिसमेंटल का काम किया जा रहा है। तो लगभग अभी 10 से 12 महीने लग जाएंगे इस काम को पूरा होने में। उसके बाद ही मैलानी से train संचालित हो पाएंगी Delhi के लिए Lucknow, सीतापुर, Pilibhit के रास्ते। पूरी तरीके से मैलानी से Pilibhit के बीच में अमान परिवर्तन का काम हो जाएगा। ठीक उसके बाद Lakhimpur railway station direct Delhi से जुड़ जाएगा और Lucknow, सीतापुर, मैलानी होते हुए Pilibhit Delhi की train चल सकेंगी। तो दोस्तों, अभी इन ट्रेनों में समय है, बस इंतज़ार करिए। mailani Pilibhit रेल सेक्शन जुड़ने में बहुत जल्द train का संचालन शुरू होगा। तो आज की जानकारी कैसी लगी, अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द। धन्यवाद।